आप देख रहे हैं न्यूज बिहार बिहार का नमबर वन डिजिटल चैनल क similarly को लिए रोटी से त्रस्त है इतनी घटना घटी वहां त्रस्त है डंगा हो रहा है त्रस्त है लोग मारे जा रहे धृष्व है नरसंगार हो रहे है त्रस्त है सारे पांच लाग बच्चे की जिन्दगी नासूर बना दिया यह सिखंडी यह डिरेक्टर कहता है यह आनंद किशोर सिखंडी इतको चुलू भर पानी में मर जाना चाहिए यह दलाल टैप के लोग इसी दलाल के चलते तो नितिस्कुमार जी कि छबी कोई लोग प्रसंचिन खड़ा कर दिया है यही पतादिकारी लोग कभी साथ लाग कभी छो लाग को मैं को कि क्या कहते हैं फिजिक्स का मैथमेटिक्स इंगलिस का 50 मार 60 मैथमेटिक्स का 33 38 क्या कर जो मैठ्रिक में टॉप किया उसको जीरो और मरने कभ तक यह लड़ाइए इसलिए छात्रों ने निरन लिया है कि 72 गंटे के अंदर यादी कोई निर्णन नहीं लिया गिया ओनलाइन करो कौपी री एविलियेशन करो CCD के कैमरा के सामने साथ साथ आप सारी प्रकेडिया को आप CCD के सामने करिए हम हाई कोट जाएंगे CBI इंक्वारी के लिए छोड़ेंगे नहीं 72 गंटे के अंदर निर्मान में बिहारियों को बरबाद किया गुनागार वही विपक्ष वही सत्ता पक्ष लालू यादव कहते थे हमारे लास्प बटेगा सबसे पहले उन्होंने ही लालू यादव जी ही ने सबसे पहले बिल पास किया नितिश कुमार जी अटल वियारी बाजपई जी कि साथ सरकार में थे बिजेपी चाहि जायी जारकन बढ़ जाए मेरा सरकार हो जाएगा ये लोग चाहिए मेरे पड़िवार का मेरा पपोती हो जाएगा बिहार की चिंता किसी को नहीं थी चिंता थी अपने पड़िवार की अपनी कल लालू हटेंगे तो हम हम लालू और किसमों से कहते थे लाज पर और उसके बाद UPA की सरकार 10 साल NDA की सरकार 10 साल तो फिर विसेश राज का दरजा क्यों ने फिर विसेश पैकेज क्यों ने फिर एजुकेशन और हेल्थ पर विशेश पैकेज क्यों नहीं फिर इंफ्रास्टेक्चर पर विशेश पैकेज क्यों नहीं आखिर क्या कारण है और जब चुनाओ आता है तो आप राजनिती करते हैं आरजेडी में एक बेटा तो कही दिया कि अपरादियों के और गुंडों की पार्टी है डलालों की पार्टी बनती जा रही है बहुत लेट से कहा बहुत पहले कहना चाहिए ये बख्च और भीपख्च सब मिल करके जो बिहार में बैट करके सिर्फ हिंदू मुसलमान बैकवा अधिसे तरस्त है इतनी खिलाब महा भारत के तरह जंग लगने की जोरत है इस बिहार के स्टूने दोड़िवार हमारे फीस्बूक पीज को लाइक करें ट्विटर पर फॉलो करें न्यूज भीहार लाइब और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बेल ऐकन दबाना ना दोने धन्यवाद